नमस्कार आज का बाईविल अध्यायन दाउद ना केबल परमेस्वर की इच्छा को जानना चाहता था वलकि वो इस इच्छा को मानने के लिए प्रसिक्सित रुदय भी चाहता था दाउद अपनी दुस्मनों से उद्धार पाने के लिए प्रार्थना करता था दाउद ने अपनी परिशानियों के बीच परमेश्वर की उपस्थिती के लिए प्रार्थना की उसने परमेश्वर से उसे सही तरीके से नेत्रुत करने की मांग की इस आयत का दूसरा भाग कहता है तेरी भली आत्मा मुझको धर्म के मार्ग में ले चले जब हम परमेश्वर की इच्छा पूरी करते हैं तो वो हमें अधर्म की भूमी में ले जाता है हम उस भूमी में अपना रास्ता नहीं खोच सकते जब तक की परमेश्वर हमें ना दिखाए और हमें उसके हाथ से ले जाए परमेसुर की आत्मा हमारा मार्ग दर्सन करेगी और हर समय हमें सही तरीके से रखेगी जैसा कि इस आयत बचन बारवी में उल्लेक क्या गया है और मेरे सब सताने वालों का नास कर डाल क्यूंकि मैं तेरा दास हूँ हमें अपने दुस्मन हमारे पाप के बिनास की तलास करनी चाहिए हमारे परमेसुर की कृपा से हम अपने सभी पापों से मुक्त हो जाएंगे भजन संहिता पचीस का चौथी अध्याए है यहोवा अपने मार्ग मुझे को दिखा अपना पत्त मुझे बता दे अपने जीवन में परमेसुर की इच्छा का पालन करने की इच्छा रखें आपको सही मार्ग दिखाने के लिए परमेसुर से उनके दिब्य मार्ग दर्शन की प्रार्थना करें यह संगसार पाप के सागर में डूब रहा है तो आईए हम सभी परमेसुर से हमें इस दुनिया में अपनी इच्छा के अनुसार शिक्षा देने के लिए प्रार्थना करें आमेन यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो खुर्पिया सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और आगे आने वाली वीडियो की सूचना पाने के लिए घंटी पर क्लिक करें यदि आपने पहले ही सब्सक्राइब किये हुए हैं तो धन्यवाद प्रुपिया अपने दोस्तों और प्रिस्तिदारों के साथ इस वीडियो को सेयर करें इस बाइबल अध्यान पर अपने बिचार और सवाल कॉमेंट बॉक्स में टाइप करके हमें भेजे धन्यवाद झाल